हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से doubtnut की इस क्लास में। तो बच्चों, जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस जो लेक्चर था उसमें आपको माइंड मैप्स के थ्रू रिवीजन कैसे करना है उसके बारे में बताया था। तो अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो मेरा प्रीवियस लेक्चर जाकर के जरूर से देखना। और आज के इस लेक्चर में बच्चों मैं आपको करवाने वाला हूं probability का One Shot Revision. जी हाँ बच्चों, मतलब कि One Shot Revision बोलूं फिर भी आपको सभी टॉपिक पूरे डिटेल्स में बताने वाला हूं। तो एक ही लेक्चर में आपकी पूरी probability जो class 9th की है, जिसमें बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम्स आ रही है, बच्चे कह रहे थे कि सर कवर नहीं हो पा रहा है, बच्चों पूरा का पूरा एक लेक्चर में आपका कवर होने वाला है। तो जल्दी से जितने भी स्टूडेंट हैं सारे के सारे बच्चे क्लास को ज्वाइन कर लीजिए। और हाँ, पूरे लेक्चर को एंड तक देखना, क्योंकि आज लेक्चर के एंड में आपके लिए एक स्पेशल सरप्राइज भी लाया हूं। चलो छोड़ो, मैं पहले ही बता देता हूं, सरप्राइज के लिए आप इतना परेशान ना होगे। चलो बता देता हूं बच्चों, अब से मैं आपको अपने हर लेक्चर के बाद में एक प्रैक्टिस टेस्ट दूंगा सॉल्व करने के लिए। जी हाँ बच्चों, प्रैक्टिस टेस्ट क्या, जैसे कि मैं आज आपको पढ़ा रहा हूं probability, तो probability का चैप्टर टेस्ट जिसमें आपको 1 marks question, 2 marks question, 3 marks question and 4 marks question, हर तरह के क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करने के लिए मिलेंगे और आपको उस क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है। और जब नेक्स्ट वीक आएगा उससे पहले आपको इस वीडियो के जो कमेंट बॉक्स है उसमें अपने आंसर्स मुझको लिख करके भेजने होंगे। ठीक है बच्चों, तो जो भी स्टूडेंट मुझे कमेंट बॉक्स में अपने आंसर लिख करके भेजेगा, अगली क्लास में उसमें से जिस बच्चे के सबसे ज्यादा सही आंसर्स होंगे या जिसने सबसे करेक्ट आंसर्स लिखा है, ऐसे स्टूडेंट को भाई मैं क्लास में नेम अनाउंस करने वाला हूं। तो पूरे बच्चे ध्यान से लेक्चर को एंड तक देखिएगा और जो प्रैक्टिस टेस्ट मिलेगा उसको आपको अच्छे तरीके से सॉल्व करना होगा। क्लियर है? तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं probability का One Shot Revision. तो बच्चों सबसे पहले अगर मैं बात करूं इस चैप्टर में आप क्या पढ़ रहे हो, इस चैप्टर में हम पढ़ते हैं रैंडम एक्सपेरिमेंट क्या होता है उसके बारे में समझते हैं, फिर उस एक्सपेरिमेंट के आउटकम, इवेंट, then किसी इवेंट की probability, ये सब कुछ बच्चों हम पढ़ते हैं। एक्चुअल में मैं बात करूं तो probability एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ हर क्लास में आपको पढ़ाया जाता है। और इसकी डेफिनेशन अगर मैं बात करूं तो क्लास बाई क्लास इंप्रूव होती जा रही है। अभी आप यहां पर एक्सपेरिमेंटल अप्रोच पढ़ते हैं, then आप क्लासिकल थ्योरी, उसके बाद आप वहां पर एक्सियोमेटिक अप्रोच, तो ये सारा का सारा स्टेप बाय स्टेप बच्चों पढ़ करके जाते हो, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक है। क्लियर है? तो पूरे लेक्चर के दौरान चिंता करने की बात नहीं है, बेफिक्र होकर के बैठो, आपको बहुत मजा आने वाला है। और आपको कोई भी डाउट आता है तो लेक्चर एंड होने के बाद, क्लास के एंड होने के बाद अपने डाउट को आप कमेंट बॉक्स में पूछेंगे, लाइव चैट में नहीं पूछना है। अपने डाउट को कमेंट बॉक्स में टाइप करके आप पूछेंगे और मैं आपके डाउट्स का रिप्लाई भी करूंगा। लेकिन लेक्चर एंड होने तक पूरे क्लास को अच्छे से देखना होगा आपको। चलिए भाई तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बच्चों बात करें, पहला टर्म जो यहां पर हम पढ़ते हैं probability में, तो भाई probability को समझने से पहले आपको मैं बात करूं कि भाई हम डेली लाइफ में ना जाने, जाने या अनजाने इस चीज का यूज करते हैं, probability यूज करते हैं। आप सभी ने क्रिकेट मैच खेला है या क्रिकेट मैच देखा है, आप बताइए जब क्रिकेट मैच देख रहे होते हो, इंडिया और पाकिस्तान का मान लो मैच चल रहा है, तो आप मैच के स्टार्टिंग में बोलते हो ना आज के इंडिया के जीतने के चांसेस 90% है। इंडिया के जीतने के चांसेस 90% मतलब क्या हुआ कि इंडिया की विनिंग probability आपकी पाकिस्तान से ज्यादा हुई। या फिर मान लो आप देखते हैं कि जब मैच स्टार्ट होता है तो कौन सी टीम बैटिंग करेगी, कौन सी बॉलिंग करेगी, ये डिसाइड करने के लिए क्या किया जाता है, एक कॉइन को टॉस किया जाता है। ठीक है बच्चों, वहां पर क्या होता है कि भाई कॉइन को टॉस करने पर हेड या टेल दोनों में से कुछ भी आ सकता है, जो आता है उसके बेसिस पर। तो ये सब कुछ जो है बच्चों ये probability के पार्ट है। जी हाँ बच्चों, तो अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला जो टर्म probability से कनेक्टेड है वो है आपका रैंडम एक्सपेरिमेंट। तो क्या होता है रैंडम एक्सपेरिमेंट, जल्दी से समझते हैं बच्चों। जैसे कि आपके पास दो डाइस हैं, ठीक है, आप सभी ने अपने घरों में छुट्टियों के टाइम पर लूडो खेला होगा। तो डाइस को जब आप थ्रो करते हैं बच्चों तो आपको मालूम है कि उसमें से 1 2 3 4 5 6 में से कोई भी एक नंबर आ सकता है। ठीक है बच्चों, लेकिन कौन सा नंबर आएगा ये आपको मालूम नहीं है, लेकिन ये है कि इनमें से ही कोई एक आएगा। तो ये किस टाइप का एक्सपेरिमेंट है, ऐसे एक्सपेरिमेंट को हम रैंडम एक्सपेरिमेंट बोलते हैं, जहां पर आउटकम क्या आएगा उसमें श्योरिटी नहीं है, लेकिन क्या-क्या आ सकता है वो हमें मालूम है, पॉसिबिलिटीज मालूम है, लेकिन क्या आएगा श्योरली आप नहीं बता सकते। उसी तरीके से बच्चों अगर मैं बात करूं, आपने कॉइन को टॉस किया, एक कॉइन को आपने टॉस किया तो आपको वहां पर हेड और टेल में से कुछ भी मिल सकता है। हेड मिलेगा या टेल मिलेगा ये आप नहीं बता सकते, लेकिन हेड या टेल ही आएगा ये पक्का है। ठीक है बच्चों, इसी तरीके से अगर मैं बात करूं, मान लो आपके पास एक 52 कार्ड्स की डेक है, उस 52 कार्ड्स की डेक में से एक कार्ड आपने बगैर देखे रैंडमली पिक करके बाहर निकाला है, तो बच्चों वो कार्ड कौन सा होगा आप नहीं बता सकते, अगर वो deck of card well shuffled है। ठीक है, अगर well shuffled deck of cards है तो उसमें से एक कार्ड को पिक करने से आपको पता नहीं पड़ेगा कि कौन सा कार्ड होगा। ठीक है बच्चों, लेकिन आपको मालूम है कि कोई भी कार्ड होगा उन 52 कार्ड्स में से ही कोई एक होने वाला है। तो ये सारा का सारा क्या है बच्चों, रैंडम एक्सपेरिमेंट का पार्ट है। सिमिलरली बच्चों एक डाइस को थ्रो करने पर, ठीक है, तो ये इन एक्सपेरिमेंट को हम क्या बोलते हैं, इनको हम बोलते हैं रैंडम एक्सपेरिमेंट, जहां पर पॉसिबल आउटकम्स तो मालूम होते हैं लेकिन श्योर आउटकम क्या होगा वो आप नहीं बता सकते। ठीक है बच्चों, अब ये पहला टर्म हो गया रैंडम एक्सपेरिमेंट, समझ में आ गया कि पॉसिबल आउटकम्स मालूम है, श्योर क्या होगा नहीं मालूम। ठीक है, अब अगर मैं बात करूं जैसे कि आउटकम्स क्या है, कोई भी आपने रैंडम एक्सपेरिमेंट किया उससे जो भी आउटकम्स मिल रहे हैं, जैसे कि एक डाई को थ्रो करने पर आपको मालूम है बच्चों कि एक डाई को थ्रो करने पर आपको वन, टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स इनमें से कोई भी एक पॉसिबल आउटकम निकल के आ सकता है, ठीक है। तो ये क्या है बच्चों, ये सारे के सारे हमारे ऑल पॉसिबल आउटकम्स है, ठीक है बच्चों। ये क्या होगा, इसके ऑल पॉसिबल आउटकम्स हो गए। सिमिलरली बच्चों आपने कॉइन को टॉस किया तो आपको मालूम है कि आपको या तो हेड मिलेगा या फिर बच्चों आपको टेल मिलेगा। तो ये आउटकम्स हो गए। ये क्या हो गए बच्चों, हमारे कॉइन को टॉस करने पर मिलने वाले हमें आउटकम्स हो गए। क्लियर है? तो हेड मिलेगा या फिर आपको टेल मिलेगा, तो इनको हम बोलते हैं आउटकम। इसके बाद बच्चों meaning of a trial of an experiment. Trial of an experiment का मतलब क्या हुआ, सपोज करिए कि एक कॉइन को आपने एक बार टॉस किया, दो बार टॉस किया, तीन बार टॉस किया, चार बार, पांच बार, छह बार। अब इस एक्सपेरिमेंट को आपने सपोज करिए कि एन नंबर ऑफ टाइम्स आपने क्या किया, एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है बच्चों। तो इनको हम क्या बोलते हैं बेसिकली बच्चों, हम इनको ट्रायल बोलते हैं। For example a coin is tossed one thousand times, एक कॉइन को आपने वन थाउजेंड टाइम्स आपने उसको टॉस किया है। क्लियर है बच्चों? तो ये क्या हुआ आपका, ये एक्सपेरिमेंट हुआ। दूसरा आपको मालूम है कि भाई अब कॉइन को टॉस किया, टॉस करने पर आपको हेड कितने टाइम्स मिला, 455 टाइम्स, और टेल कितने टाइम्स मिला, 545 टाइम्स, ठीक है बच्चों। तो एक या ये आपका एक एक्सपेरिमेंट हुआ जिसमें आपने 1000 नंबर ऑफ ट्रायल्स लिए और ऐसा करने पर जो आउटकम्स निकल के आए हैं वो है कि 455 टाइम्स आपके पास हेड आया और 545 टाइम्स आपके पास टेल निकल करके आया, ठीक है बच्चों। सिमिलरली एक डाई को आपने 1000 टाइम्स थ्रो किया, ठीक है। अब 1000 टाइम्स थ्रो करोगे तो एक बार कुछ आएगा, कुछ आएगा, कुछ आएगा, तो 1000 टाइम्स कुछ ना कुछ नंबर्स आपको ऊपर पर निकल करके आएंगे। तो सपोज करिए आउटकम वन आपके पास 179 टाइम्स आया है, आउटकम टू आपके पास 150 टाइम्स निकल के आया है, आउटकम थ्री आपको 157 टाइम्स मिला है और आउटकम फोर आपको 149 टाइम्स, आउटकम फाइव। तो ये बच्चों क्या हुआ आपके पास, ये है ट्रायल ऑफ एन एक्सपेरिमेंट कि एक एक्सपेरिमेंट को आपने कितनी बार किया, इसको हम बोलते हैं ट्रायल ऑफ एन एक्सपेरिमेंट, और उसके बाद उनसे रिलेटेड जो आउटकम आपको निकल करके आए। क्लियर है? इनको हम बोलते हैं meaning of a trial of an experiment, कि एक एक्सपेरिमेंट को कितनी बार आपने ट्राई किया, ठीक है, है ना। सिंपल सी बात है। ऐसा थोड़ी है कि इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का मैच हो रहा है तो हम बोल पा रहे हैं कि भाई इंडिया ही जीतेगी, हो सकता है पाकिस्तान भी जीत जाए, लेकिन किस बेसिस पर हम बोल पा रहे हैं, क्योंकि अब तक के पास्ट में जितने भी पाकिस्तान से मैच हुए इंडिया ने बेटर परफॉर्म किया, तो हम उसके बेसिस पर बोल पा रहे हैं ना। तो यहां पर भी क्या हो रहा है कि वन थाउजेंड कॉइन टॉस करने पर आपने देखा कि हेड इतने टाइम्स आया, टेल इतने टाइम्स आया, ठीक है। तो ये क्या है, इसका मतलब कितने ट्रायल के बाद आप ये चीजें बोल पा रहे हो, ठीक है। तो ये सारे के सारे एक्सपेरिमेंट से आउटकम कितने टाइम्स क्या निकल के आया वो डिनोट करता है। चलिए अब बच्चों नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज आती है उसको हम बोलते हैं इवेंट। ये सारे के सारे टर्म्स बच्चों बहुत ही इंटरकनेक्टेड हैं, तो इनको वन बाय वन बिल्कुल ध्यान से समझते चलना, क्योंकि ये एट द एंड आपको ये बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं, ठीक है। इवेंट क्या हुआ बच्चों, जैसे कि an event is a part of the collection of outcome. Event क्या है? जो कलेक्शन ऑफ आउटकम है, जो आउटकम्स का कलेक्शन है, उसका एक पार्ट होता है, ठीक है बच्चों। An event is said to be occur on a particular trial of the experiment if the outcome observed is an element of the set E। ठीक है बच्चों, जो आउटकम आ रहा है वो उस, उस इवेंट का पार्ट है। फॉर एग्जाम्पल, ठीक है बच्चों, एक एक्सपेरिमेंट मान लो मैंने यहां पर बच्चों लिख दिया, एक सिंपल सा एग्जाम्पल है, ठीक है। आई थिंक यहां पर आप देख सकते हो, जैसे कि एक्सपेरिमेंट ऑलरेडी आप यहां पर देख पा रहे हो। पहला मान लो आपके पास एक्सपेरिमेंट एक कॉइन को टॉस करना, ठीक है बच्चों। आज देखो मैं इतना ज्यादा एक्साइटेड हूं कि मैं बीच बीच में एक्साइटमेंट के मारे मेरा पेन मेरे हाथ से छूट जा रहा है, देख रहे हो। ऐसी एक्साइटमेंट होती है आप लोगों को कभी, है ना? मुझको होती है। जब भी मैं नाइन्थ क्लास के बच्चों को अपना पढ़ाता हूं ना, ऐसी जबरदस्त एक्साइटमेंट मुझको हो रही होती है। देखो तो जैसे ही आपने एक कॉइन को टॉस किया, जब भी आपने कॉइन को टॉस किया तो आपके पास मालूम है बच्चों, ठीक है, कि क्या क्या मिल सकता है आपको, हेड मिल सकता है या फिर टेल। तो आउटकम की अगर मैं बात करूं तो आउटकम का कलेक्शन क्या होगा, ध्यान से समझेंगे बच्चों। आउटकम की अगर मैं बात करूं तो यहां पर आउटकम में हम क्या देखेंगे, आउटकम में अगर मैं बात करूं तो आउटकम में हम लिख सकते हैं यहां पर हेड, ठीक है, और यहां पर टेल, ठीक है। मैंने एक ब्रैकेट के अंदर पर इन दोनों को लिख दिया, ठीक है, ओके। एक डाई को आपने थ्रो किया, आउटकम यहां पर क्या क्या हो जाएंगे, इसके पॉसिबल आउटकम, इसके पॉसिबल आउटकम क्या हो जाएंगे बच्चों, one two three four five and six, ये पॉसिबल आउटकम इसके निकल के आ गए, ठीक है। अब इवेंट की बात करें, इवेंट क्या है बच्चों, सपोज करिए इवेंट आपसे बोल रहा है, एक इवेंट मैंने ई बोल दिया, getting a head, getting a head, ठीक है बच्चों, गेटिंग अ हेड इवन। दूसरा इवेंट मान ले बोल दिया मैंने आपका गेटिंग अ टेल, ठीक है बच्चों, गेटिंग अ टेल, ठीक है। तो बेसिकली ये क्या है, इवेंट है, मतलब कि एक डाई को थ्रो करने पर मैंने बोल दिया आउटकम है हेड और टेल, आउटकम है हेड और टेल। हमने एक इवेंट बनाया कि भाई हमको एक हेड मिल जाए, आउटकम हमें हेड मिल जाए, तो ये एक इवेंट को डिनोट करता है। आउटकम बनाया एक टेल मिल जाए तो एक इवेंट को डिनोट करता है। सिमिलरली आउटकम है one two three four five six, ये पॉसिबल आउटकम्स है, ठीक है बच्चों। अब अगर मैं यहां पर एक इवेंट बना रहा हूं, फॉर एग्जाम्पल एक इवेंट मान लो मैंने यहां पर इससे कनेक्टेड इवेंट बनाया, getting a odd number, getting a odd number, ठीक है बच्चों, गेटिंग अ ऑड नंबर, ठीक है।
गेटिंग अ ऑड नंबर, ठीक है बच्चों। सिमिलरली एक दूसरा इवेंट मैंने बना लिया आपका getting a even number, getting a even number. चलिए तो बच्चों अगर आप यहां पर ध्यान से देखिए, मतलब ये क्या है, इवेंट को डिनोट करता है, क्योंकि ये जो इवेंट है गेटिंग अ ऑड नंबर, मतलब कि 1 3 एंड 5, गेटिंग अ इवन नंबर मतलब कि 2 4 एंड 6, ये सब क्या है बच्चों, हमारे आपके आउटकम के ही पार्ट है, आउटकम का ही एक पार्ट है, ठीक है। अब अकरेंस ऑफ एन इवेंट का मतलब ये हुआ कि डाई को जब थ्रो किया, मान लो थ्रो करने पर एक ऑड नंबर मिल गया, तो हम क्या बोलेंगे, इवेंट इवन अकर्ड। मान लो डाई को थ्रो किया और आपको एक ऑड नंबर मिल गया, मान लो, अ, फॉर एग्जांपल एक ऑड नंबर मिला तो even even event even occurred. Suppose करो थ्रो करने पर एक इवन नंबर मिल गया, मान लो 4 मिल गया, तो हम बोलेंगे इवेंट ई टू अकर्ड, ठीक है बच्चों। तो इसको हम बोलते हैं अकरेंस ऑफ एन इवेंट, ठीक है। इवेंट क्या होता है, इवेंट हमारे आउटकम के कलेक्शन का एक पार्ट है, और अकरेंस ऑफ एन इवेंट का मतलब हुआ कि भाई जो आउटकम आया वो उस इवेंट का अगर उस इवेंट का मेंबर है, एलिमेंट है, तो हम बोलेंगे दैट इवेंट अकर्ड, और अगर उस इवेंट का मेंबर नहीं है तो बोलेंगे इवेंट डज नॉट अकर्ड, ठीक है बच्चों। तो ये बेसिकली आपके पास आउटकम और उनसे कनेक्टेड उनके इवेंट हो गए। ये पॉइंट क्लियर हो गया, समझ में आ गया। देखो बेटा कोई भी डाउट है आप कमेंट बॉक्स में मुझे वीडियो के एंड में लिख करके भेजिएगा, और अगर कोई डाउट नहीं आ रहा है तो भाई एक बार इस सेशन को लाइक जरूर से कर देना, ठीक है, क्योंकि आपके लाइक और शेयर के बेसिस पर ही आपको ऐसे अमेजिंग सेशन मिलते रहेंगे। अगर आप चाहते हो कि आपको हर बार ऐसे ही एकदम जबरदस्त बिंदास सेशन मिलते रहें तो आपको हमारे चैनल को लाइक करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल आइकन पर क्लिक करना पड़ेगा ताकि हर क्लास की नोटिफिकेशन आपको पास टाइमली आती रहे, ठीक है बच्चों। तो चलिए जल्दी से एक बार सभी बच्चे इसी बात पर क्लास को लाइक जरूर से कर दीजिए, ठीक है। बहुत ही बढ़िया बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट में अगर हम बात करें कि probability ऑफ एन इवेंट क्या होता है, तो भाई अभी तक हमने इवेंट की बात करी, अब बात करेंगे किसी इवेंट की probability. तो भाई किसी इवेंट की probability क्या होता है, number of trials in which the event happened, कि जितने आपने ट्रायल्स करे हैं उनमें से कितने ट्रायल्स में वो इवेंट हुआ है, ठीक है, और अपॉन में the total number of trials, आपने कितने ट्रायल्स वहां पर किए। फॉर एग्जाम्पल आपसे बोला कि, कि आपने एक कॉइन को 1000 टाइम्स, 1000 टाइम्स आपने टॉस किया, उसमें से 455 टाइम्स हेड मिला और 545 टाइम्स आपको टेल मिला। तो हेड मिलने की probability क्या हो गई, क्योंकि एक्सपेरिमेंट कितने टाइम्स किया, कुल 1000 टाइम्स, हेड कितनी बार मिला है, 455 टाइम्स टाइम, ठीक है। तो 455 अपॉन में आपका टोटल नंबर ऑफ ट्रायल्स, तो उस तरीके से probability निकल के आ जाती है। तो ये बेसिक फंडा बच्चों यहां पर हम अप्लाई करते हैं। तो कभी भी कोई पूछे कि भाई probability क्या होती है, तो आप आंसर क्या करोगे, है ना, Number of favourable outcome upon में ऑल पॉसिबल आउटकम, या फिर number of trials in which the event happened, number of trials जिनमें वो इवेंट हुआ अपॉन में the total number of trials, जितने कितने आपने ट्रायल्स किए वो डिनोमिनेटर में रहता है। ठीक है बच्चों, तो ये बेसिक फंडा था आपका probability का। क्लियर है? ये कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं आया? एकदम क्लियर है? चलो भाई, तो अब जैसे कि अगर मैं क्वेश्चन से बात करूं, a coin is tossed 1000 times with the following frequencies. Head आपके पास 455 टाइम्स और टेल आपके पास 545 times. Compute the probability for each event. तो आपको दोनों ही इवेंट की probability निकालनी है। तो probability ऑफ इवेंट एच मतलब कि हेड मिलने की probability अगर हम बोले तो कितने टाइम्स हेड मिला है? 455 टाइम्स। टेल कितने टाइम्स मिला आपके पास? 1000 टाइम्स। ठीक है बच्चों, अब यहां पर तुम इसको सिंप्लीफाई करोगे तो सिंप्लीफाई करके जो भी लीस्ट फ्रैक्शन आएगा वो तुम्हारी probability निकल के आएगी। ठीक है बच्चों, उसके बाद तुम्हारे पास टेल कितनी आनी है, टेल की probability क्या हो जाएगी? तो टेल कितनी बार आया आपके पास? 545 टाइम्स, और आपने एक्सपेरिमेंट कितनी बार किया था? 1000 टाइम्स। तो यहां पर ये आ गया। अब तुम इसको भी सिंप्लीफाई करोगे, सिंप्लीफाई करके जो सिंपलेस्ट फॉर्म आएगा वो तुम्हारा आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो ये तुम्हारे पास क्या हुई, किसी इवेंट की probability, कितने नंबर ऑफ टाइम्स वो एक्सपेरिमेंट हुआ अपॉन में, है ना, कितने नंबर ऑफ टाइम्स मतलब बोल सकते हैं कि वो जो इवेंट है वो अकर हुआ और टोटल पॉसिबल आपके पास ट्रायल्स। ठीक है, ये हमारे पास किसी भी इवेंट की probability होती है। Is that clear और नॉट? ये क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं। टू कॉइन्स, अब दो कॉइन्स को टॉस किया गया, are tossed simultaneously 500 times. कितने टाइम्स टॉस किया? 500 टाइम्स आपने टॉस किया है। And we get two head 105 times, आपको टू हेड मिले 105 टाइम्स, वन हेड मिला 275 टाइम्स एंड नो हेड आपके पास मिला 120 टाइम्स। तो find the probability of occurrence of each of these event. तो अगर आपसे पूछा जाएगा probability of one, probability of two head, probability of two head अगर आपसे पूछेंगे तो क्या हो जाएगा आपके पास? सिंपली 105 टाइम्स आपके पास टू हेड आए हैं और पॉसिबल एक्सपेरिमेंट कितनी बार किया आपने? 500 टाइम्स। तो आपके पास सिंपलेस्ट फॉर्म पर लिख करके निकाल लोगे। उसके बाद आपने क्या कर दिया बच्चों, probability of no head, no head की अगर आपसे probability पूछी जाए तो नो हेड की probability क्या हो जाएगी, देखना 120 टाइम्स नो हेड आया है आपके पास, अपॉन में आपके पास 500, सिंप्लीफाई करके आंसर निकाल लोगे। Probability ऑफ वन हेड, तो probability ऑफ आपसे यहाँ पर वन हेड अगर पूछा जाएगा बच्चों तो क्या करोगे, सिंपल आपका 275 टाइम्स आपने का वन हेड आया था और 500 टोटल नंबर ऑफ ट्रायल्स। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से आप probability निकालते हैं, सिंप्लीफाई करके लीस्ट आंसर लिखोगे। ठीक है, सिंप्लीफाई करके लीस्ट आंसर आप यहां पर लिख करके आओगे। ओके, क्लियर है? चलिए सिंपल, तो, अ, मतलब समझ गए ना, अ, 5 से डिवाइड करो तो कितना आ जाएगा, 21 अपॉन में कितना आ गया, 100 आ गया। तो 21 अपॉन में 100 ये सिंपलेस्ट हो गया, या फिर इसको तुम 0.21 भी लिख सकते हो, ऐसे लिख सकते हो। इसी तरह बाकी सबको सिंप्लीफाई कर लेना। ओके, क्लियर है? तो ये बच्चों हमारे पास इवेंट की probability आ गई। चलो अब बच्चों अगर मैं बात करूं जैसे कि a die is thrown 1000 times, अगर एक डाई को आपने कितने टाइम्स थ्रो किया है बच्चों, 1000 टाइम्स अगर आपने एक डाई को थ्रो किया है with the frequencies for the outcomes 1 2 3 4 5 6 as given in the following table. Outcome 1 आया 179 टाइम्स, 2 आया 150 टाइम्स, 3 आया 157 टाइम, टाइम्स, और ये आपके पास गिवन है। Find the probability of getting each outcome, हर एक आउटकम की probability आपको निकालनी है, ठीक है, हर एक आउटकम की probability आपको निकालनी है। तो probability ऑफ गेटिंग 1, 1 की probability कितनी होगी, 179, और टोटल नंबर ऑफ कितने आपने, अ, डाई को थ्रो किया, 1000, तो ये आपके पास आ गया। Probability ऑफ गेटिंग 2, तो क्या आया इसकी फ्रीक्वेंसी, 150 टाइम्स आपके पास आया है 2 अपॉन में 1000। Probability ऑफ गेटिंग 3, तो 3 की फ्रीक्वेंसी 157, तो यहाँ पर 157 लिख दिया, और टोटल कितना है 1000, ठीक है बच्चा। चलिए probability ऑफ 4 अगर हम देखेंगे तो इसकी फ्रीक्वेंसी 149 अपॉन में आपके पास 1000 आ गया। Probability ऑफ 5 अगर आपको यहाँ पर निकालना है तो 175 अपॉन में आपका 1000, और probability ऑफ 6 अगर आपको निकालना है तो 190 अपॉन में आपका 1000, ठीक है बच्चों। तो ये आपके पास निकल के आ गया, ठीक है। चलिए तो इस तरीके से हर एक इवेंट की probability आपको यहाँ पर निकल करके आ रही है, 1 की, 2 की, 3 की। तो आपको ये देखना है कि 1 की फ्रीक्वेंसी क्या है, 179, मतलब क्या 1000 बार जब आपने ट्रायल किया उसमें से 179 टाइम्स आपको टॉप पर जो मिला है वो क्या है, 1 है, ठीक है। और उनमें से 150 टाइम्स आपको 2 मिला, 157 टाइम्स आपको 3 मिला, ये आपके पास है। तो इस तरीके से हर एक उसकी probability हमको यहाँ पर निकल करके आती है। इज दैट क्लियर और नॉट, जल्दी से बताइए। बिल्कुल सिंपल लग रहा है, एकदम हँसी मजाक लग रहा है, एकदम गेम के तरीके से लग रहा है, बस यही चाहिए, एकदम सिंपल मैनर में पूरे कॉन्सेप्ट को हमें यहाँ पर सीखना होगा। चलिए अब बच्चों कुछ पॉइंट्स है जो कि आपको यहाँ पर याद रखने हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में यहां से आपको पक्का क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्या है बच्चों, ध्यान से समझिएगा। The probability of each event lies between 0 and 1। किसी भी इवेंट की जो probability होती है बच्चों वो हमेशा 0 से बड़ी या बराबर या 1 से छोटी या बराबर होती है, ठीक है बच्चों। किसी भी इवेंट की probability 0 से बड़ी या बराबर, एक से छोटी या एक से छोटी या इक्वल होती है। क्लियर है बच्चों? तो probability of an event is greater than equal than 0 और लेस देन इक्वल देन 1, ये आपके पास पहली कंडीशन बन गई। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई किस इवेंट की probability जीरो होगी? सोचिए किस इवेंट की probability जीरो होगी। सपोज करो मैं आपसे बोलूं कि एक डाई को थ्रो किया, एक डाई को थ्रो करने पर आपको एक चॉकलेट मिलने की probability क्या होगी, एक डाई को थ्रो करने पर एक हाथी मिलने की probability क्या होगी। तो आप कहोगे सर ये कैसे पॉसिबल है, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो ऐसा इवेंट जो पॉसिबल ही ना हो उसकी probability बेटा क्या होती है, जीरो होती है। ठीक है, एक ऐसा इवेंट जो जिसका होना पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है, जिसका होना पॉसिबल ही नहीं है उसको हम क्या बोलते हैं, उसकी probability आपकी जीरो होती है। ठीक है, उसके बाद अगर मैं बोलूं एक ऐसा इवेंट जो कि श्योर है कि फॉर एग्जांपल एक डाई को थ्रो किया तो डाई को थ्रो करने पर जो नंबर आए वो लेस देन इक्वल देन सिक्स हो, जो नंबर आए वो लेस देन इक्वल देन सिक्स हो, तो ऑब्वियस है कि डाई को थ्रो करोगे तो कोई भी नंबर आएगा वो तो छह होगा या सिक्स से छोटा या बराबर होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि यानी कि कोई भी नंबर आपके पास निकल के आ रहा है वो हमेशा सिक्स या सिक्स से लेस है, तो ये श्योर्ड इवेंट हुआ और श्योर्ड इवेंट की probability आपकी वन होती है। ओके, तो ये क्लियर हो गया। अगला बच्चों पॉइंट है the sum of all the probability is one. एक आपके पास रैंडम एक्सपेरिमेंट है, रैंडम एक्सपेरिमेंट में आपके पास जो आउटकम निकल के आए, हर एक आउटकम की probability का जो सम होगा, हर एक आउटकम की probability का जो सम होगा वो वन के इक्वल होगा। मतलब कि समझ के चलिए कि सपोज करो आपके पास कोई रैंडम एक्सपेरिमेंट है, ठीक है, ओके, और रैंडम एक्सपेरिमेंट से जो भी आउटकम है तो उस आउटकम में जितने भी आउटकम है उन सभी आउटकम की probability का सम वन आएगा। मतलब फॉर एग्जाम्पल अगर आप यहां पर देखो कि ये हमने ट्रायल किया कितने वन थाउजेंड टाइम्स, ठीक है, और वन की वन की probability ये है, टू की probability ये है। अगर मैं सबका सम कर दूं, ध्यान से समझना, सबका अगर मैं सम कर दूं P1 प्लस में P2 प्लस में P3 प्लस में P4 प्लस में P5 प्लस में आपके पास P6, सबका अगर मैं यहां पर सम कर दूं तो सम करने पर क्या मिलेगा, ध्यान से समझिएगा, कर दो भाई, तो ये बन गया 179 प्लस में आपके पास 157 और प्लस में आपके पास 175, ओके, एंड प्लस में आपके पास 150 एंड प्लस में आपके पास 149 एंड प्लस में आपके पास 190। सबको सम कर दो, अपॉन में क्या रहेगा सबके 1000, तो इक्वल टू सम कितना आएगा 1000, अपॉन में कितना आया 1000। तो जितने भी आउटकम है हर एक आउटकम की probability का सम वन के बराबर होता है। क्लियर है? किसी भी आउटकम की probability का सम अगर हम बात करें तो एक रैंडम एक्सपेरिमेंट में जितने भी आउटकम आए हैं हर एक आउटकम की probability का सम वन के बराबर होता है। ये पॉइंट आपका क्लियर है, ठीक है बच्चों। ये उसके बाद E one E two E six cover all possible outcomes of a trial, ठीक है बच्चों।
तो मतलब कि अगर हम यहां पर बोले कि ये जो इवेंट है ये सभी पॉसिबल, सभी पॉसिबल ट्रायल्स को अगर उसका कवर करते हैं, क्लियर है, उसके जितने भी पॉसिबल ट्रायल्स हैं उसको कवर कर लेते हैं, क्लियर। तो ये आपके इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स थे। अब बच्चों जैसे कि क्वेश्चन है आपके पास, ध्यान से समझिएगा कि 1500 families with two children, 1500 families with two children were selected randomly and the following data we covered. 1500 families है जिनमें दो चिल्ड्रन है, ठीक है। अब उनमें से एक फैमिली को आप पिक कर रहे हो रैंडमली। अब क्या क्या कंडीशन है कि number of families in girls और नंबर ऑफ फैमिलीज, तो अगर फैमिली में टू गर्ल्स है तो ऐसी फैमिली है 475। नंबर ऑफ गर्ल्स फैमिली में अगर एक है तो ऐसी नंबर ऑफ फैमिलीज है 840। नंबर ऑफ गर्ल्स जिन फैमिलीज में जीरो है ऐसी फैमिलीज 211। तो आपको क्या फाइंड करना है, compute the probability of a family chosen at random having two girls, one girls, no girls. ठीक है बच्चों, तो यहां पर अगर आपसे पूछे कि probability आपको फाइंड करना है टू गर्ल्स, यानी कि उन फैमिलीज के मिलने की probability बताइए जिसमें टू गर्ल्स हैं, तो ऐसी फैमिलीज है हमारे पास 475 और ये कितनी फैमिलीज में से हम सिलेक्ट कर रहे हैं, 1500 फैमिलीज में से, तो अपॉन में 1500। सॉल्व करोगे, सिंप्लीफाई कर लोगे, आंसर आ जाएगा। वन गर्ल की probability अगर निकालें, वन गर्ल, तो बच्चों क्या हो जाएगा, वन गर्ल का केस है 814, 814 अपॉन में आपके पास 1500। उसके बाद no girl, also check whether the sum of the probability, obvious है। उसके बाद अगर नो गर्ल की probability आपसे निकाली जाए तो नो गर्ल की probability क्या होगी बेटा, ध्यान से समझना। नो गर्ल की probability आपके पास 211 है फैमिलीज और अपॉन में 1500, तो उसको सिंप्लीफाई करके आ जाएगा। ठीक है, अब तुम सबका सम कर दोगे, सबका सम कर दोगे तो तुम्हारा वन एक इक्वल आ जाएगा। ठीक है, चलो सबका सम करोगे तो न्यूमरेटर का सम 1500, डिनोमिनेटर में 1500, तो सम कितना आएगा, वन ही आएगा, ऑब्वियस सी बात है। चलिए, तो ये तुम्हारे पास क्या निकल के आया, इनकी probability, और यहां से तुम प्रूव भी कर सकते हो कि इसका प्लस इसका और प्लस इनका सबका सम तुम्हारे पास कितना आता है, वन निकल करके आता है, लिख भी सकते हो। ठीक है, चलिए, तो ये तुम्हारे पास बच्चों सिंपल से आप देख पा रहे हैं कि कैसे हम probability के क्वेश्चन को चुटकियों में सॉल्व कर पा रहे हैं। क्लियर है एकदम, कोई डाउट आ रहा है यहाँ पर? आसान लग रहा है, एकदम आसान लग रहा है, कोई दिक्कत? अच्छा, नोट करना है तो नोट कर लो आप लोग एक बार, ठीक है, नोट कर लो सारे बच्चे जिसको भी नोट करना है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है, three coins are tossed simultaneously 200 times. Three coins को बच्चों आपने 200 टाइम्स टॉस किया है With the following frequencies of different outcomes. 3 head मिले हैं 23 टाइम्स, 2 हेड मिले हैं आपके पास 72 टाइम्स, 1 हेड मिला है 77 टाइम्स, नो हेड मिले हैं 28 times. If 3 coins are simultaneously tossed again, अब अगर इन 3 कॉइन्स को साइमल्टेनियसली मतलब कि एक साथ एक बार और टॉस किया जाता है तो compute the probability of 2 heads coming up. तो बच्चों जब भी ये कंडीशन है कि आपके पास 200 टाइम्स जो भी पॉसिबल आउटकम्स हैं वो आपको दे रखे हैं, तो एक बार और करने से probability में कोई फर्क नहीं कैलकुलेट होगा। एक बार और करने से probability में कोई बड़ा डिफरेंस नहीं आएगा। तो अगर आपसे ये पूछ रहा है कि probability of getting 2 head coming, मतलब कि एक बार और आपने एक्सपेरिमेंट किया, अब बताइए 2 हेड मिलने की probability क्या होगी, तो आप सिंपल क्या लिखोगे, probability of 2 head, probability of 2 head equal to 2 head आया है 72 टाइम्स, और जो आपके पास 200 टाइम्स के एक्सपेरिमेंट में था वही आप यहाँ पर लिख दोगे। तो 2 3 जा 6, 2 6 जा 12, और यहाँ पर आपके पास 100, अगेन डिवाइड कर दिया, 2 1 जा 2, 2 8 जा 16, और यहाँ पर आपके पास कितना आ गया 50, 2 9 जा 18, और यहाँ पर 2 2 जा 4, 2 5 जा 10, 9 अपॉन में 25। क्लियर है? तो 9 अपॉन में 25 इसकी probability निकल करके आएगी। ओके क्लियर है? Probability कितनी आ जाएगी बच्चा? तो मतलब कि 200 टाइम जो एक्सपेरिमेंट किया है एक बार और करने से probability में कोई फर्क नहीं कैलकुलेट करते, हम सीधे सीधे उतने ही टाइम पर जो probability आ रही है उसको कैलकुलेट करते हैं। क्लियर है बच्चों? तो ये हमारे पास आंसर आ गया। Is that clear और नॉट? समझ में आ गया बच्चों? चलिए, तो एक बार और करने से उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि एक बार में आपको मालूम भी नहीं है कि भले ही ट्रायल्स तो बढ़ गए लेकिन अब क्या आया होगा वो तो कुछ भी आ सकता है ना, तो इसलिए हम 200 टाइम्स में जो है उसी के बेसिस पर निकालते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है बच्चों। तो I think ये तो बेसिकली मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, ठीक है। तो अब एक बार जल्दी से क्विक रिवाइज कर लेते हैं बच्चों कि किसी भी इवेंट की probability क्या होती है, number of trials in which the event happened upon में the total number of trials. ये बच्चों आज की क्लास में जो probability फाइंड करने का आपका फॉर्मूला है, ठीक है बच्चों। अगर मैं बात करूं तो अब आप इजीली सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन उठाइए सॉल्व करिए, आप देखेंगे आप इजीली आंसर निकाल पाएंगे, ठीक है। कुछ चीजें यहां पर और भी हमने देखी, जैसे कि कोई एक ऐसा इवेंट, किसी भी इवेंट की जो probability होती है बच्चों वो ग्रेटर देन इक्वल देन 0 और लेस देन इक्वल देन 1 के बीच में होती है, ठीक है बच्चों, है ना। अगर किसी इवेंट की probability आपके पास 0 होती है तो ऐसे इवेंट को हम इम्पॉसिबल इवेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? ऐसे इवेंट को हम इम्पॉसिबल इवेंट बोलते हैं।
देखिए, अगर किसी इवेंट की probability आपके पास वन के बराबर है तो ऐसे इवेंट को हम श्योर्ड इवेंट बुलाते हैं। क्या बुलाते हैं? श्योर्ड इवेंट, कि मतलब ये तो होना ही होना था, है ना। चलिए उसके अलावा अगर हम यहां से बात करें कि किसी इवेंट का ना होना, नॉट ई, किसी इवेंट के ना होने की probability जो होती है, नोट कर लीजिएगा, ये बहुत ज्यादा क्वेश्चन आपके यहां पर पूछे भी जाते हैं कि किसी इवेंट के ना होने की, किसी इवेंट के ना होने की जो probability है वो वन माइनस में उस इवेंट के होने की probability के बराबर होती है। ये तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट और नोट कर लीजिए जो कि आपके बहुत काम में आने वाले हैं, ठीक है। इवेंट की probability जीरो और वन के बीच में होगी, या जीरो होगी, वन होगी, या उससे कम बीच में होगी। जीरो है तो इस इवेंट को इम्पॉसिबल इवेंट, वन है तो इस इवेंट को श्योर्ड इवेंट, और अगर किसी इवेंट के ना होने की probability निकालनी है, किसी इवेंट के ना होने की, नॉट ई, ना होने की probability निकालनी है तो वन माइनस में उस इवेंट के होने की probability आपकी आएगी, ठीक है बच्चों। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स है जिसको अच्छे से आपको याद रखना है, ठीक है। तो अब एक काम करिए, अब क्विज करवाऊंगा तो आपको कमेंट बॉक्स में अपना आंसर मुझे लिख करके भेजना होगा, ठीक है बच्चों। तो कमेंट बॉक्स में अपना आंसर लिख करके दीजिएगा। तो क्वेश्चन है बच्चों आपके सामने, in a cricket match a batswoman hits a boundary six times out of thirty balls she plays. Thirty balls उसने खेली है, उसमें से सिक्स टाइम्स उसने बाउंड्री मारी है। Find the probability that she did not hit a boundary. उसने कोई बाउंड्री नहीं मारी, इसकी probability, she did not hit the boundary, उसने कोई बाउंड्री नहीं मारी, इसकी probability क्या होगी? चलिए सॉल्व करिए, कमेंट बॉक्स में मुझे अपना आंसर लिख करके बताइएगा। बताइए बच्चों, कमेंट बॉक्स में अपना आंसर लिख करके बताइए कि अगर वो कोई भी बाउंड्री नहीं मारती है तो probability क्या होगी। कोई भी बाउंड्री नहीं मारती है तो उसकी probability क्या होगी बताना, कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए। थर्टी में से सिक्स टाइम बाउंड्री मारी है, बाकी के टाइम बाउंड्री नहीं मारी है, तो ना मारने की probability क्या है आपके पास? चलो कमेंट बॉक्स में बहुत सारे बच्चों आंसर करके बताइएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। A die is thrown 1000 times, एक डाई को 1000 टाइम्स हमने थ्रो किया, and the outcome were recorded as follows. If the die is thrown one more then the probability that it is shows 5। अब डाई को एक बार और थ्रो किया तो अब इसकी क्या probability है कि हमको 5 मिलेगा? तो बताइए, क्वेश्चन आपके सामने है, सॉल्व करिए, जल्दी से आंसर बताइए। चलो पूरा क्वेश्चन आपको दिख रहा है बच्चों, पूरा क्वेश्चन दिख पा रहा है? सॉल्व करो, सॉल्व करके आंसर बताइए।
वेरी गुड बच्चों, जल्दी से सभी स्टूडेंट सॉल्व करिए और सॉल्व करके आंसर बताइए क्या आंसर निकल करके आएगा। एक बार और थ्रो कर रहे हैं, बताओ फाइव आने की probability क्या होगी। चलो हो गया भाई, time up time up time up time up. चलो भाई आ जाओ। तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो भाई थर्टी टाइम्स में से सिक्स में उसने बाउंड्री मारी है, ठीक है, तो ट्वेंटी फोर टाइम्स ऐसा है जब कोई भी बाउंड्री नहीं मारी है, नो बाउंड्री। तो भाई probability क्या होगी, ट्वेंटी फोर अपॉन में थर्टी, तो कितना होगा, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव थर्टी, फोर बाई फाइव, तो आंसर फोर बाई फाइव होगा। क्लियर है, इसका आंसर क्या होगा, फोर बाई फाइव, ठीक है। तो सिंपल सा ट्वेंटी फोर टाइम्स कोई बाउंड्री नहीं मारी और थर्टी उसने बॉल्स प्ले करी है, तो फोर बाई फाइव इसकी probability आ जाएगी। क्लियर है। चलिए अब यहां पर देखना, वन थाउजेंड टाइम्स ऑलरेडी कर रखा था, एक बार और करने पर फाइव की probability, तो हम क्या करेंगे, फाइव कितनी टाइम्स है, वन फिफ्टी, तो वन फिफ्टी अपॉन में फिफ्टीन हंड्रेड, सॉरी वन थाउजेंड डिवाइड कर दो, तो फिफ्टीन अपॉन में हंड्रेड, तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री अपॉन में ट्वेंटी, तो थ्री अपॉन ट्वेंटी, तो option number B is the right answer. Clear है, option number B is the right answer. Okay, तो इस तरीके से इसका आंसर करेक्ट हो गया। चलिए, तो ये तो था बच्चों हमारे आज के लेक्चर में, हमने इतने ही टाइम पर आपका पूरा का पूरा, अगर हम ध्यान से देखें तो हमने पूरा का पूरा चैप्टर रिवाइज कर लिया, ठीक है। अब आपको क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने हैं, तो प्रैक्टिस के लिए चाहिए आपके पास क्वेश्चन। तो ये रहे बच्चों आपके पास हमारे प्रैक्टिस क्वेश्चन probability का, probability का प्रैक्टिस क्वेश्चन बच्चों आपके सामने है, जिसमें 25 मार्क्स का ये पेपर है, वन आवर का आपके पास टाइम है। मेरा सजेशन है कि वन आवर आप कंप्लीटली बैठ करके पूरे इस पेपर को सॉल्व करिएगा। तो आप यहां पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बच्चों। तो पहले हमारे सेवन क्वेश्चन ये आपको दिख रहे हैं, ठीक है। पहले सेवन क्वेश्चन बच्चों आप यहां पर देख पा रहे हो। अच्छे से जरूर से इस प्रैक्टिस टेस्ट को सॉल्व करना है, तो पहले बच्चों इसको अच्छे से नोट कर लीजिए। बताइए बच्चों जल्दी से इसको नोट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास एट्थ नंबर का क्वेश्चन, एट्थ नाइन्थ, ये दो क्वेश्चन है, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों, ठीक है। प्रैक्टिस टेस्ट है आपके पास, प्रैक्टिस टेस्ट है, जी हाँ बच्चों प्रैक्टिस टेस्ट मिलेगा आपको यहाँ की क्लासेस में। चलिए उसके बाद बच्चों टेंथ नंबर का क्वेश्चन जो फाइव मार्क्स का आपको दिया है, पूरा का पूरा एग्जामिनेशन की जबरदस्त तैयारी doubtnut पर आपकी करवाई जाएगी। चलिए तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत ही बढ़िया बच्चों। तो इस तरीके से आपको पूरा पूरा प्रैक्टिस टेस्ट मैंने दे दिया। अब यहां से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना और नेक्स्ट क्लास में आपको करना क्या, इसी क्लास के कमेंट बॉक्स में अपने आंसर्स मुझको लिख करके भेज रहे हैं। अगला जो आपका क्लास में लूंगा उसमें आपको इस प्रैक्टिस टेस्ट का सॉल्यूशन भी बताऊंगा। तो सभी बच्चे जरूर से सॉल्व करिएगा और सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर लिख करके जरूर से भेजिएगा, ठीक है बच्चों। तो फिनिश करते हैं क्लास को और मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए good bye, thank you so much to all of you.